वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बता दूं कि इस वीडियो में मैंने कोशिश की थी कि आपके जितने भी क्वेश्चन थे जो आप लोगों ने लास्ट वीडियो में किए थे वो मैंने कोशिश की है कि आप लोगों के क्वेश्चन उनका मैं जवाब दे दूं इस वीडियो में। और नेक्स्ट फर्दर अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन है तो इसी वीडियो के नीचे आपने कमेंट्स में पूछना है, ठीक है। और कुछ बच्चे जो है यूनिवर्सिटीज़ के बारे में बता रहे थे, पूछ रहे थे मुझसे कि सर कौन सी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन ले लेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह मैं जो यूनिवर्सिटीज़ हैं जिनमें आप एडमिशन ले सकते हैं वो मैं आप लोगों को कंप्लीट बताऊंगा। तकरीबन तीस यूनिवर्सिटीज़ हैं जो गवर्नमेंट में हैं जिन्होंने एडमिशन ओपन करने हैं, और तकरीबन पैंतीस यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो प्राइवेट हैं जिन्होंने अपने एडमिशन ओपन करने हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह यूनिवर्सिटीज़ के बारे में बताऊंगा, तो आपने वो वीडियो भी ज़रूर देखनी है, ठीक है, ठीक है, क्योंकि उससे आप लोगों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है, ठीक है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं सब? Umeed krta hu सब ठीक होंगे, खुश होंगे। मेरी अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको हमेशा ठीक रखे और हमेशा खुश रहें। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में कुछ क्वेश्चंस थे आप लोगों के। मैंने पिछली वीडियो में कोशिश की थी कि जितने आप लोगों के क्वेश्चन थे उनका आंसर मैं दे दूं, लेकिन फिर भी मैंने पिछली वीडियो में कहा था अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन रह जाता है तो उस वीडियो के नीचे कमेंट्स करने हैं आपने। अब उनमें से जो कुछ क्वेश्चन थे वो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, आप लोगों के लिए ज़रूरी हैं कि उनका आप लोगों को पता हो। तो मैंने उनमें से कुछ क्वेश्चन जो इंपॉर्टेंट है वो उठाए हैं और आज की इस वीडियो में आप लोगों को उनके आंसर दूंगा और इनको डिस्कस करेंगे हम कि इनका जवाब क्या है। तो वीडियो शुरू कर लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर दें, काइंडली वीडियो को लाइक कर दिया करें, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल आइकन को भी दबा लें ताकि स्टडी से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं अपने चैनल पर अपलोड करता हूं वो आपको मिलती रहें। तो चलें हम देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो पहला क्वेश्चन है, नदीम नदीम पूछ रहे हैं सर जी जिनके पेपर चेक नहीं किए उनको रीचेकिंग करवानी चाहिए या नहीं, प्लीज़ बताएं। अब यहाँ पे एक बात मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि आपको ये कैसे पता कि आपके पेपर जो है चेक नहीं हुए? मतलब आपने कहा है जिनके पेपर चेक नहीं किए, पेपर तो सबके चेक हुए होंगे। हाँ, अगर आपको हंड्रेड परसेंट यकीन है कि आपके पेपर चेक नहीं हुए और आपको रीचेकिंग ज़रूर करवानी चाहिए। रीचेकिंग नहीं कहेंगे, इसे रिकाउंटिंग कहते हैं, क्योंकि मार्क्स जो हैं काउंट किए जाते हैं। अगर आपने जो पेपर फ़र्ज़ करें आपने चार नंबर का सवाल है, आपने बिल्कुल ठीक लिखा हुआ है, उसका आपको आपको ज़ीरो दिया हुआ है तो वो आपको चार नहीं करेंगे, सिर्फ काउंट करेंगे कि कोई नंबर आगे पीछे कम तो नहीं हो गए, कोई पेज था वो दरमियान से रह तो नहीं गया, सिर्फ काउंटिंग होती है, चेकिंग नहीं होती, ठीक है। इसलिए इसको रीचेकिंग नहीं कहेंगे, रिकाउंटिंग कह सकते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर मैं पास हो गया हूँ, नंबर बहुत कम है और मैं बहुत परेशान हूँ, प्लीज़ इसका कोई ऑप्शन बताएं। अच्छा, अगर आप लोग के नंबर कम हैं तो आप नेक्स्ट ईयर इम्प्रूव कर लें, अगर आपने इम्प्रूव नहीं किया तो इम्प्रूव कर लें। और अगर आप इम्प्रूवर हैं, इम्प्रूवमेंट का चांस जो है अवेल कर चुके हैं, तो आप जो है किसी भी प्राइवेट यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लें, या गवर्नमेंट में तो होगा ही नहीं क्योंकि बहुत कम मार्क्स हैं, तो प्राइवेट यूनिवर्सिटी में किसी में भी आप एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर जिनकी तीन सप्ली हैं वो नेक्स्ट ईयर सिर्फ सप्ली वाले सप्ली वाले पेपर देंगे, पार्ट वन या पार्ट टू ओवरऑल? अच्छा, ये कह रहे हैं कि अगर जिनकी तीन सप्लियाँ हैं क्या वो आ, मतलब तीन सप्लियाँ देंगे या part one part two overall देंगे? जाहिर सी बात है, ये बात याद रखिएगा, जिनकी पचास परसेंट सप्लियाँ होती हैं उनको सारे पेपर दोबारा देने पड़ते हैं। तो आप लोगों की जो तीन सप्ली वाले हैं, जाहिर सी बात उनकी पचास परसेंट सप्लियाँ हो गई तो उनको जो है अब सारे पेपर देने पड़ेंगे। अब यहाँ पे क्वेश्चन पैदा होता है कि पार्ट वन और पार्ट टू के दोनों के देने पड़ेंगे। जी हाँ, क्योंकि गवर्नमेंट की पॉलिसी थी कि आपसे सेकंड ईयर के पेपर लिए थे, सेकंड ईयर की बेस पे आप लोगों को पार्ट वन में से पास करना था, जितने सेकंड ईयर में मार्क्स आने थे उसकी बेस पे आपको पार्ट वन में मार्क देने थे। लेकिन अब आप लोगों की तीन सप्लियाँ आ गई हैं तो वो ऐसा नहीं है कि सेकंड ईयर में ही हैं, वो पार्ट वन में भी हैं, ठीक है। तो आपको सारे पेपर देने पड़ेंगे पार्ट वन और पार्ट टू दोनों के, क्योंकि पचास परसेंट से ज़्यादा सप्लियाँ आपकी हैं। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। मेरी तीन सप्लियाँ थी और स्पेशल एग्ज़ाम में अपीयर हुई थी और अब सिर्फ अब फिर से तीन सप्लियाँ आ गई हैं, ठीक है। और अगर अब मैं सिर्फ फर्स्ट ईयर का एडमिशन भेजना चाहूँ तो क्या मेरा हो सकता है? अगर मैं स्टार्ट से करना चाहूँ हो सकता है, अगर आप अपनी रजिस्ट्रेशन कैंसिल करवा सकते हैं पिछले साल की, आप अगर रजिस्ट्रेशन कैंसिल करवा के दोबारा से एडमिशन भेज सकते हैं, बोर्ड से पता कर लीजिएगा, क्योंकि रजिस्ट्रेशन भी कैंसिल हो जाती है और नए सिरे से एडमिशन हो जाता है। मतलब पार्ट वन का फिर आपको अकेले का देना पड़ेगा, उससे आपके दो साल भी वेस्ट होंगे और इससे बेहतर है कि आप इम्प्रूव कर लें, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। मेरी मेरा मेरी स्पेशल एग्ज़ाम में सप्ली आई है तो साथ में शो एनुअल 2022 हो रहा है, इसका क्या चक्कर है? इसका चक्कर ये है कि आपके पास एक चांस 2021 में है एनुअल में देने का, उसके बाद 2021 में आप सप्ली भी दे सकते हैं और 2022 में आप एनुअल तक तीन दफ़ा मज़ीद आप पेपर दे सकते हैं। इसका ये मतलब है, ठीक है, मतलब तीन दफ़ा मज़ीद आप पेपर दे सकते हैं 2022 तक, एनुअल तक आपके पास चांस है, मतलब तीन चांसेस और हैं आप जिनमें आप पेपर दे सकते हैं, ठीक है। 2022 का ये चक्कर है, ठीक है, समझ आ गया होगा। उसके बाद सर मार्क्स कम है, यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल जाएगा या नहीं मिल जाएगा? अगर आपके मार्क्स फोर्टी परसेंट से अबव हैं, फिफ्टी परसेंट तक भी हैं, तो आपका प्राइवेट यूनिवर्सिटी में ईज़िली एडमिशन हो जाएगा। प्राइवेट में थोड़ा से पैसे ज़्यादा लेते हैं लेकिन एडमिशन हो जाएगा। अगर आप कंटिन्यू रखना चाहते हैं तो प्राइवेट यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लें।
ठीक है। और अगर आप नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा प्राइवेट और गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज़ का तफसीलन, वो तो उनसे देख लेने देख लेना है आपने कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ में आपका एडमिशन हो सकता है। उसके बाद <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, fail as a whole student combined admission होगा। जाहिर सी बात है जो फेल हैं कंप्लीट उनका पार्ट वन पार्ट टू का कंबाइंड एडमिशन भेजना पड़ेगा, कंपोजिट दोनों ही क्लासेस के आपको पेपर देने पड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर जिनके रिजल्ट एनुअल 2022 लिखा हुआ आया है इसका क्या मतलब है? इसका मतलब मैंने पहले भी बता दिया, मैं दोबारा से बता देता हूँ कि इसका मतलब ये है 2022 तक आपके पास चांस है पेपर देने का, मतलब 2021 में एनुअल में दे सकते हैं, फिर सप्लीमेंट्री में 2021 में दे सकते हैं, फिर 2022 में आप एनुअल में दे सकते हैं। उसके बाद आपके पास चांस ख़त्म हो जाएंगे, आप जो है फिर नेक्स्ट पेपर नहीं दे सकते। हाँ, आपके पास ये चांस होगा आप अपनी रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन कैंसिल करवा के दोबारा से रजिस्ट्रेशन करवाएं और फिर आप पेपर दे सकते। तो ये क्वेश्चन थे आप लोगों के जो आप लोगों को पता होना चाहिए था, ज़रूरी थे आप लोगों के लिए। तो Umeed krta hu आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी ऐसी नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, अपना रखिए ढेर सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।